इतने बुरे दिन आ गए हैं, लोग इस गुंडे को सपोर्ट कर रहे हैं, टीवी शोज मिल रहे हैं और ऐसी बहुत कमेंट्स आई जिसमें लोग ये मेंशन कर रहे हैं कि criminal Rajat Dalal Bigg Boss में आ गया और इसको वीआईपी ट्रीटमेंट भी मिल रहा है, पथेटिक। और सलमान भी इसे सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि उस पर भी हिट एंड रन का केस है। इवन rajat dalal का one of the closest friend भी ये बोलता है कि कलयुग आ गया है, मेरे पास कोई वर्ड्स नहीं है, लोग इसको अपना आइडल बना रहे हैं। rajat dalal का डाउनफॉल आंखों के सामने देखा है, मल्टीपल एफआईआर हुई उस पर, ड्राइविंग लाइसेंस कैंसिल हुआ, पासपोर्ट भी जब्त हुआ, मनी को लेकर भी फ्रॉड करा इसने। बट अब bigg boss का पार्टिसिपेंट है और बच्चे भी इसको अपना आइडियल बना रहे हैं क्योंकि उनको ये कूल लगता है। ये चीज जब तक ही कूल है जब तक उस बाइक पर तुम्हारा कोई जानने वाला होता और ह्यूमैनिटी पूरी खत्म हो चुकी है। यूट्यूबर पीपोई ने तो कल सारे क्राइम्स की लिस्ट बता दी जो भी rajat dalal ने करे हैं। और मोस्ट इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि bigg boss में जाके भी rajat dalal के मल्टीपल पंगे स्टार्ट हो गए। पहला पंगा, वो वीडियो तो पता होगा जिसमें rajat dalal ने अपनी गाड़ी से एक बाइक वाले को टक्कर मारी थी। इस इंसिडेंट को बीजेपी के सपोर्टर तजिंदर बग्गा ने पॉइंट आउट करा। इसके डिफेंस में rajat dalal ये बोलते हैं कि पूरे देश ने वो वीडियो देखी है, क्या उसमें किसी को दिखा कि मैंने टक्कर मारी है? इसके रिस्पॉन्स में बग्गा बोलते हैं कि भाई साफ दिख रहा था बाइक वाला उसमें। बट rajat dalal रिप्लाई में साफ साफ धमकी देते हैं बग्गा को कि हद में रहो वरना सारा भूत उतार दूंगा एक बार में। बट रजत का एक और पंगा इस कंटेस्टेंट के साथ हुआ। सो Salman Khan जब इंट्रोड्यूस करे थे rajat dalal को तो Salman Khan रजत से ये पूछते हैं कि इतनी कंट्रोवर्सी क्यों होती है तुम्हारी। इसके रिप्लाई में rajat dalal का रिप्लाई आपको शॉक कर देगा, बिकॉज rajat dalal बोलते हैं कि मैंने पॉजिटिव कंटेंट डाल के ट्राई करा था बट लोग नहीं देखते उसे, बट जैसे ही मैंने नेगेटिव कंटेंट डाला तो लोगों ने ज्यादा देखा उसे एंड उनको अपना मेन कंटेंट ही इस पे बनाना पड़ा। और ये चीज 100% ट्रू भी है क्योंकि जो लोग rajat dalal को 2-3 हजार फॉलोअर से जानते हैं उन्होंने कंफर्म करा है कि थोड़ा फेम मिलते ही rajat dalal ने अपना कंटेंट चेंज कर दिया। बॉडी बिल्डिंग के टाइम पे रजत को 700 से 800 लोग देखते थे बट अब कलेश पर उसको 5 लाख तक लोग देखते हैं। देन Salman Khan रजत से सेम क्वेश्चन पूछता है जो सब लोग पूछते हैं कि रजत बार बार ये क्यों बोलता है कि उनकी कभी गलती नहीं होती, जैसे कि carryminati के केस में हुआ था। इसके रिप्लाई में rajat dalal बोलते हैं कि कभी-कभी उनकी गलती होती है बट वो कभी पंगा पहले नहीं लेते। carryminati का केस में भी कैरी ने पहले रोस्ट करा था, carryminati ने परमिशन भी नहीं ली थी। कैरी इतना बड़ा क्रिएटर होके भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी सही से नहीं कर रहा था, इसलिए rajat dalal ने कैरी से सॉरी बुलवाया एंड Salman Khan rajat dalal को अप्रिशिएट करते हैं इस चीज के लिए। बट ये बंदा rajat dalal को पॉइंट आउट करता है कि अगर कोई बुरा बोल रहा है तो बोलने दो क्योंकि कुत्ते तो भौंकते रहते हैं। बट सलमान सेड नहीं भाई, तुम्हें कन्फ्रंट करना चाहिए जब कोई इतना बड़ा क्रिएटर हो तो। एंड करंटली एलविश यादव भी प्राउडली बोल रहे हैं कि भाई उनका जो भाई है rajat dalal वो यहाँ पे bigg boss में गया है।
Back to back Haryana, back to back Haryana के छोरे।
ट्रॉफी इस बार ही हरियाणा ही हरियाणा आएगी। ईसीएल जीते हम, ये वाला भी जीतेंगे।
ढंग से खाना तो खा लिया कर।
तो rajat dalal के लफड़े कब खत्म होंगे पता नहीं, बट यहाँ पे एक दूसरा लफड़ा स्टार्ट हुआ और इस लफड़े में एक कंपनी के CEO ने बेइज्जती करवा ली। सो OLA के CEO अपने OLA की फैक्ट्री की पिक शेयर करते हैं, but comedian Kunal Kamra tweet करके ये बोलते हैं क्या इंडिया के कंज्यूमर्स में आवाज नहीं है, बहुत सारे लोगों का यहाँ पे घर चलता है इन टू व्हीलर्स को चला के।
और वो रिक्वेस्ट करते हैं सारे लोगों से कि वो अपने ओला के स्कूटर के साथ हुए इशू को नीचे कमेंट्स में लिखे। इसके रिप्लाई में ओला के CEO ये बोलते हैं कि भाई कुणाल कामरा तुम आके ना खुद ही काम कर लो, हम तुमको पैसे दे देंगे काम करने के, और इतने पैसे देंगे जितने तुम्हारे कॉमेडी करियर में तुमने कभी कमाए भी नहीं होंगे। और ये भी बोलते हैं कि कुणाल कामरा ने ये ट्वीट करने के पैसे लिए हैं और यहाँ पे कुणाल कामरा का कॉमेडी करियर भी एकदम फेल है। और कुणाल कामरा रिप्लाई में ये बोलते हैं कि हाँ मेरा कॉमेडी करियर यहाँ पे फेल है, बट ये क्लिप है लास्ट ईयर की जब मैंने पूरी ऑडियंस को सरप्राइज कर दिया था एंड अश्विनी ग्रोवर के साथ ओपन करा था शो। एंड then भाविश बोलते हैं कि भाई चोट लगी, दर्द हुआ तो सर्विस सेंटर आ जा, बहुत काम है, मैं तेरे को तेरे फ्लॉप शो से ज्यादा पे करूंगा। एंड कुणाल कामरा यहाँ पे रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई मुझे पैसे देने की बजाय यहाँ पे जिन लोगों के साथ ओला के स्कूटर में दिक्कत आई है उनको पैसे वापस कर दो, जिससे ये तो पता चले कि भाई सच में तुम अपने कस्टमर्स की केयर करते हो। देन भाविश यहाँ पे रिप्लाई करते हैं, बट कुणाल कामरा इसमें भी पॉइंट आउट करके ये बोलते हैं कि भाई किसी कस्टमर को उनको पैसे वापस नहीं मिलने वाले, इसकी जगह ये लोग तुम्हें यह बोलेंगे कि आगे हमारे लिए काम करो, चैलेंज एक्सेप्ट करो। देन भाविश बोलते हैं कि भाई कॉमेडियन बन नहीं सके, चौधरी बनने चले हैं, बट अभी भी मेरा ऑफर ओपन है कि आगे मेरे लिए काम करो और ये चैलेंज लो, मे बी तुम कोई रियल स्किल सीख पाओ अपनी जिंदगी में। और सिचुएशन इतनी खराब है कि भाई लावा मोबाइल वाले यहाँ पे सजेशन दे रहे हैं कि यहाँ पे ओला को घर घर जाके सर्विस देनी चाहिए, जैसे कि लावा के स्मार्टफोन वाले देते हैं। और ओला के ऊपर एलिगेशन यहाँ पे डबल डाउन तो कुछ क्रिएटर्स ने भी कर दिए। आदित्य शाह जिनके यहाँ पे एक लाख से ऊपर फॉलोअर्स हैं, वो यहाँ पे क्लेम करते हैं कि ओला वालों ने इनको पैसे दिए थे पेड ट्वीट करने के लिए, जिसके अंदर यहाँ पे ओला की तारीफ करी जा रही है और प्रूफ के लिए वो व्हाट्सएप का स्क्रीनशॉट भी दिखाते हैं। एंड इंटरेस्टिंगली कमेंट सेक्शन में एक और क्रिएटर एग्री करता है कि भाई उनको भी सेम चीज आई थी। अब इसकी वजह से यहाँ पे कल ट्विटर के ऊपर काफी लोगों ने अपनी प्रॉब्लम शेयर कर रखी थी ओला स्कूटर को लेके। सो भाई कंप्लेन करना तो सबका हक है, बट सब लोगों को वो चीज अच्छी नहीं लगती। अब तुम इसका एग्जाम्पल ले लो, जैसे कि एक क्रिएटर है जिनका नाम है KSI, काफी पॉपुलर है एंड रिसेंटली इनका यहाँ पे एक गाना आया है जो कि लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा। एंड इस चीज से लेके KSI आजकल इतना ऑफेंड हो रखे हैं कि इवन कोई यहाँ पे दूसरा क्रिएटर उनके गाने पर रिएक्ट कर रहा है तो भाई KSI उसको copyright देके ब्लॉक करवा दे रहे हैं। और सिचुएशन इतनी खराब है कि इवन आईशो स्पीड भी KSI को रोस्ट कर रहे हैं इस गाने को लेके।
Oh man. Oh, Speed reacted to my song. Okay.
Bruh.
From the screen to the
Turn that shit off. Turn that shit off!
Bro, you didn't he didn't even give it a chance, man. Just
और यहाँ पे इवन एक और क्रिएटर है जो कि काफी फेमस है जिनका नाम है लडविग, उन्होंने भी रिएक्ट करा था इस गाने के ऊपर एंड उनको भी यहाँ पे copyright मिल गया। तो आपके क्या ओपिनियन है इसके बारे में नीचे कमेंट्स में जरूर बताना। देन हम बात करने वाले हैं Dhoni के बारे में। तो यार आपको पता है कि यहाँ पे काफी लोग Dhoni से मिलने के लिए जाते हैं, बट Dhoni यहाँ पे काफी कम लोगों से मिलते हैं उनके घर के बाहर। एंड इसका रीजन क्या है, ये चीज यहाँ पे एक बंदे ने एक्सपोज करी, तो वो आप लोग देख सकते हैं।
एक चीज है जो माही भाई को गंदा लगता है। देखो अब मैं तुम्हें फैंस दिखाता हूँ कि कैसे बकवास करते हैं माही भाई के गेट के आगे।
होगी।
हाँ।
बिल्कुल भाई गेट के अंदर घुस जाते हैं, वहां से अंदर से कुत्ते वगैरह आते हैं, उनको छेड़ते हैं। मतलब ये चीजें क्यों कर रहे हो भाई? अंदर फोन घुसा देते, कै-, कैमरा अंदर घुसा देते घर के और फिर डालते, देखते हैं, देखते वीडियो बनाते हैं, कौन दिख रहा है कौन नहीं दिख रहा है। यार ये सब चीजें तुम माही भाई बाहर आए जब, जब ले लिया करो फोटो वीडियो जो भी लेनी है, दूर से खड़े होके घर के आगे बिल्कुल गाड़ी गेट से निकल रही है उसको भी निकलने नहीं देते, बिल्कुल गेट के आगे ही खड़े हो जाते हो सारे के ग्रुप बना के। ए यार तुम।
और मैं बाहर आ रखा हूँ अपने घर से, तो भाई कुछ दिन के लिए माइक ऐसे ही रहेगा, तो थोड़ा एडजस्ट कर लेना और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लेना और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लेना। और अगर आपको कोई न्यूज़ देनी है तो नीचे Instagram का लिंक है, आप लोग वहाँ पे आकर दे सकते हैं।